दोस्तों ipl 2024 का आगाज हो चुका है और बहुत से भाई ऐसे हैं जो ipl match देखना पसंद करते हैं, वो भी बड़ी स्क्रीन में, और बहुत से भाई ऐसे भी हैं जो चाहते हैं कि बहुत बड़ी स्क्रीन में ipl का मैच को एंजॉय करें, जैसे कि वो किसी थिएटर में देख रहे हों। दोस्तों मार्केट में आपको बहुत सारे PROJECTOR मिल जाएंगे जिसके थ्रू आप आउटडोर में या फिर अपने घर पे बड़ी सी स्क्रीन में ipl match या फिर कोई भी कंटेंट को एंजॉय कर सकते हैं, चाहे यूट्यूब हो, ओटीटी प्लेटफॉर्म के कंटेंट हो, यूएसबी पेन ड्राइव के थ्रू कोई कंटेंट देखना चाहते हो, अपने गेमिंग डिवाइस को कनेक्ट करके बड़ी स्क्रीन में गेमिंग करना चाहते हो, तो आपको एक बढ़िया सा PROJECTOR परचेस करने की जरूरत पड़ेगी। और आज मैं आपके लिए एक ऐसा PROJECTOR लेके आया हूं जिसे आप अपने घर में या फिर बड़े से हॉल में या फिर आउटडोर में बड़ी स्क्रीन बना के हर तरीके का कंटेंट जैसे ipl का मैच भी देख सकते हो। दोस्तों ये PROJECTOR है wzatco की तरफ से आने वाला wzatco Alpha 2 का upgraded version Wzatco Alpha 2 Max. Wzatco Alpha 2 India का ऐसा पहला PROJECTOR था जिसमें आपको auto focus, auto keystone correction जैसे फीचर्स के साथ में wzatco brand ने लॉन्च किया था और wzatco brand का ये सबसे ज्यादा बिकने वाला और सबसे ज्यादा पॉपुलर PROJECTOR है। और इसकी पॉपुलैरिटी को मेंटेन रखने के लिए 2024 में wzatco ने इसे अपग्रेड करके दोबारा से लॉन्च किया है। दोस्तों wzatco Alpha 2 के मुकाबले इस PROJECTOR में आपको ज्यादा ब्राइटनेस देखने को मिलेगी, पिक्चर की क्वालिटी बेहतर देखने को मिलेगी। 4K HDR और HDR10 support के साथ में ये PROJECTOR आता है, जिसे आप इस PROJECTOR को किसी भी 4K device के साथ कनेक्ट करते हैं, जैसे Amazon Fire TV Stick या फिर कोई भी गेमिंग डिवाइस जो 4K output देता हो, तो इस PROJECTOR के थ्रू आप 4K HDR, HDR10, साथ ही साथ ऑडियो फॉर्मेट में आपको डॉल्बी ऑडियो का भी सपोर्ट मिल जाता है। दोस्तों अभी के टाइम में बात की जाए तो बहुत सारे भाई ipl match देखने के लिए PROJECTOR परचेस कर रहे हैं, तो इस PROJECTOR को मैंने आउटडोर में अपनी 300 स्क्रीन में टेस्ट किया है और सबसे पहले मैं आपको इस PROJECTOR का 300 टेस्ट वीडियो दिखाने वाला हूं, जिसमें आप अगर देखेंगे तो इस PROJECTOR की ब्राइटनेस काफी जबरदस्त है। कंपनी के हिसाब से इस PROJECTOR की ब्राइटनेस 1000 एनसी लुमेंस है और कॉन्ट्रास्ट रेशियो की बात करें तो 30,000:1 का डायनेमिक कॉन्ट्रास्ट रेशियो है। जैसे कि मैंने कहा कि ये PROJECTOR HDR support के साथ में आता है, तो आप यूट्यूब के कंटेंट के अलावा ओटीटी प्लेटफॉर्म के कंटेंट को भी 4K HDR में देख सकते हैं। इनबिल्ट यूट्यूब या फिर इनबिल्ट ओटीटी प्लेटफॉर्म के कंटेंट में आपको ये सपोर्ट नहीं मिलेगा और ये इसी PROJECTOR में नहीं, हर PROJECTOR के साथ ऐसे ही होता है। आपको इनबिल्ट में सिर्फ और सिर्फ यूट्यूब में हाई रेजोल्यूशन देखने को मिलेगा, बाकी किसी भी ओटीटी प्लेटफॉर्म में आपको हाई रेजोल्यूशन देखने को नहीं मिलता है। तो हर PROJECTOR में कहीं ना कहीं आपको एक्सटर्नल डिवाइस कनेक्ट करने की जरूरत ही पड़ती है, जिससे आप हाई क्वालिटी के कंटेंट एंजॉय कर सकते हैं। दोस्तों इस PROJECTOR की ब्राइटनेस 300 Inch screen में भी जबरदस्त है और आप इस PROJECTOR से अपने घर पे 100 से लेके 150 इंच तक का भी स्क्रीन बनाते हैं तो कोई भी ब्राइटनेस की कमी आपको नजर नहीं आएगी। इस PROJECTOR की ब्राइटनेस, पिक्चर क्वालिटी और कलर्स भी काफी शानदार है, जबरदस्त कलर आपको देखने को मिलेगा। एचडीआर कंटेंट में आपको ब्लैक और कलर की डेप्थ या फिर डीपनेस जो कह सकते हैं वो ज्यादा देखने को मिलेगी, जिसे इस PROJECTOR की अच्छी खासी ब्राइटनेस होने की वजह से काफी अच्छा देखने को मिल जाता है। मगर वही बात है, एचडीआर कंटेंट में आपको थोड़ी सी ब्राइटनेस कम देखने को मिलेगी। आप अगर बड़ी स्क्रीन क्रिएट करते हैं, जैसे कि 300 इंच स्क्रीन या फिर उससे भी बड़ी स्क्रीन क्रिएट करते हैं और आपको लगता है कि ब्राइटनेस थोड़ा सा और ज्यादा होना चाहिए, तो आप एचडीआर को ऑफ कर सकते हैं, जिससे ब्राइटनेस इंक्रीज होने के साथ साथ आपको पिक्चर क्वालिटी में बहुत ज्यादा डिफरेंट देखने को नहीं मिलेगा। वैसे दोस्तों इस PROJECTOR का मैं डीप रिव्यू वीडियो नहीं कर रहा हूं, क्योंकि दोस्तों मैंने जितने भी PROJECTOR अभी के टाइम में देखा है या फिर इसके पुराने या प्रीवियस मॉडल को भी आप अगर देखेंगे, आप चाहें तो उसका रिव्यू वीडियो देख सकते हैं, जिसमें आपको वही ब्राइटनेस, कॉन्ट्रास्ट, एंड्रॉइड वर्जन यही सब बताया जाता है। प्रोडक्ट की लुक डिजाइन की बात में तो जो भी कुछ है आपके सामने में आप स्क्रीन में देख सकते हैं, लुक डिजाइन वगैरह सब देख सकते हैं। मैं इस वीडियो में सिर्फ और सिर्फ इसकी परफॉर्मेंस की बात करूंगा तो परफॉर्मेंस वाइज ये PROJECTOR कहीं ना कहीं wzatco Alpha 2 से बेहतर रिजल्ट और काफी अच्छी ब्राइटनेस दे देती है, जिसे आप डेफिनेटली अपने होम एंटरटेनमेंट के साथ साथ आउटडोर में बड़ी स्क्रीन में कंटेंट एंजॉय करना चाहते हैं, आपके पास इतना स्पेस है और इतनी बड़ी वॉल या स्क्रीन है, तो डेफिनेटली इस PROJECTOR से मिलने वाला रिजल्ट को आप एंजॉय करेंगे। इस PROJECTOR का जो प्राइस आप अगर देखेंगे अमेज़न पे तो ये 26,000 के आसपास आपको अमेज़न पे मिलेगा और ये PROJECTOR आपके बजट में अगर आ रहा है तो डेफिनेटली इस PROJECTOR को आप बाय कर सकते हैं। wzatco brand की तरफ से आने वाला ये one of the best projector है और सबसे ज्यादा सेलिंग वाला PROJECTOR भी है। आपके पास कोई भी एक्सटर्नल डिवाइस नहीं है, आप अलग से परचेस करना चाहते हैं तो उससे बेहतर ये है कि कंपनी इस PROJECTOR के साथ आपको कॉम्बो ऑफर भी लेके आया है, तो उसे भी जो है आप परचेस कर सकते हैं। दोनों ही लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएगा। दोस्तों इस PROJECTOR को लेके फाइनल कंक्लूजन की अगर मैं बात करूं तो ये wzatco Alpha 2 projector से बेहतर PROJECTOR है, अपग्रेड किया गया है जो कि आपको स्क्रीन में और इसकी परफॉर्मेंस में दिखती है। ब्राइटनेस, पिक्चर क्वालिटी, कलर्स, ये सभी चीजें पहले से बेहतर आपको देखने को मिलेगी। 4K 60 FPS HDR support के साथ में आता है, डॉल्बी ऑडियो का भी सपोर्ट है, HDMI ARC भी इसमें आपको मिल जाता है। तो कुल मिला के ये एक कंप्लीट पैकेज है जिसे आप मल्टीपर्पज के साथ साथ हर ओकेजन और हर तरीके के कंटेंट देखने के लिए यूज कर सकते हैं। और ये PROJECTOR आपको 100 से लेके 300 इंच तक का स्क्रीन में भी काफी अच्छा रिजल्ट देने वाला है। तो दोस्तों ये था wzatco Alpha 2 Max projector का 300 Inch screen के साथ मेरा एक रिव्यू वीडियो। I hope दोस्तों कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। कुछ नया और कुछ अलग करने की कोशिश की है PROJECTOR को लेके या फिर हमारी इस वीडियो को लेके कोई भी आपका ओपिनियन है, कुछ सवाल है या कुछ कहना चाहते हैं, कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना मत भूलिएगा। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा ताकि आप लोगों के लिए इस तरह का वीडियो मैं बनाता रहूं। आज का वीडियो बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।